जीएसटी काउंसिल की बैठक से पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने जीएसटी राजस्व में राज्यों को हिस्सा न देने को लेकर सवाल उठाए। राहुल गांधी ने सरकार पर बड़े उद्योगपतियों के लिए काम करने का आरोप भी लगाया। इसके साथ ही उन्होंने 8 हजार करोड़ के विमान खरीद का हवाला देते हुए फिजूल खर्ची की बात कही और तंज भी कसा। राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि केंद्र ने राज्यों से जीएसटी राजस्व देने का वादा किया। प्रधानमंत्री और कोविड ने अर्थव्यवस्था को चकनाचूर कर दिया। प्रधानमंत्री ने कॉरपोरेट्स को एक लाख चालीस हजार करोड़ की टैक्स में छूट दी। चौरासी सौ करोड़ में दो हवाई जहाज खरीदे। केंद्र के पास राज्यों को देने के लिए पैसा नहीं है। वित्त मंत्री ने राज्यों से कहा कर्ज लो। आपके मुख्यमंत्री मोदी के लिए अपना भविष्य क्यों गिरवी रख रहे हैं? बता दें कि जीएसटी काउंसिल की आज बैठक है। इस बैठक में राज्यों को जीएसटी राजस्व में हुए घाटे की भरपाई को लेकर चर्चा की जाएगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में राज्यों के वित्त मंत्रियों वाली परिषद लगातार तीसरी बार जीएसटी राजस्व में कमी की क्षतिपूर्ति को लेकर चर्चा करने वाली है। इस बैठक में क्षतिपूर्ति को लेकर आम सहमति बनाने के लिए एक मंत्री स्तरीय समिति गठित करने के लिए गैर बीजेपी शासित राज्यों के सुझाव पर गौर भी किया जा सकता है। विपक्षी पार्टियों द्वारा शासित कुछ राज्य यह सुझाव दे रहे हैं कि इस मामले में आम सहमति बनाने के लिए मंत्री स्तर की कमेटी का गठन हो। हालांकि कर्ज लेने के विकल्प पर बीजेपी शासित राज्य पहले ही केंद्र से सहमत हो चुके हैं। इनका मानना है कि उन्हें अब कर्ज लेने की दिशा में आगे बढ़ने की मंजूरी दी जानी चाहिए ताकि उन्हें शीघ्र धन उपलब्ध हो सके।